जैशी कृष्णा हर हर महादेल, कातिक महतम का छटा आध्याएं तो नाराजी कहते हैं जब दो घड़ी रात बाकी रहे तब तिल, कुश, अक्षत, फूल और चंदन आधी लेकर पवितरता पूर्वक जलाशे के तट पर जाएं मनिशे का खुदवाया हुआ पोखरा हो अत्वा कोई देवकुंड हो या नदी अत्वा उसका संगम हो इनमें उत्रोतर दस गुने पुर्णे की प्राप्ती होती हैं तथा यदि तीर्थ में स्नान करें तो उसका अनंतफल माना गया है ततपश्या भगवान श्रीहरी विष्णू का स्मरन करके स्नान का संकल्प करें तथा तीर्थ आदी के देवतां को करमशा अरगे आदी निवेदन करें इसके बाद व्रत करने वाला पुरुष भागीरती श्रीहरी विष्णू शिव और सोरे का स्मरन करके नाभी के बराब बजल में खड़ा हो विधी पूर्वक सनान करें ग्रस्त पुरुष को तिल और आमले का चूरन लगा कर सनान करना चाहिए वनवासी सन्यासी तुलसी के मूल की मिट्टी लगा कर सनान करें सत्मी अमवस्या नावमी दित्या दश्मी और त्यदुशी को आमले के फल और तिल के द्वारा सनान करना निशिद है सनान के पर शादविधी पूर्वक देवता रिशी मनुष्य तथा पित्रों का तरपन करें कार्थिक मास में पित्र तरपन के समय जितने तिलों का उप्योग किया जाता है उतने ही वर्षों तक पित्र स्वर्ग लोग में निवास करते हैं तदंतर जल से बाहा निकल कर वर्ती मनुष्य पवित्र वस्त्रधारन करें और प्राता कालोचित नित्यक कर्म पूरा करके श्रीहरी का पूजन करें। फिर भक्ती से भगवान में मन लगा कर तीर्थो और देवताओं का स्मरन करते वे पुना, गंध, पुश्प और फल से युक्त अर्गे निवेदन करें। इसके बाद वेद, विद्या के पारंगत, ब्राहमनों का गंध, पुश्प और तांबुल के द्वारा भक्ती पूर्वक्त पूजन करें और बारम बार उनके चर्णों में मस्तक जुकावें। पूरुस्चित को इकार्ग करके भगवान विष्णु की पुणानी कथा सुने तथा कथा वाचक विद्वान ब्राहमन अत्वामुनी की पूजा करें। जो मनुष्य भक्ती युक्त होकर पूर्वक्त संपून विध्यों का भली भाती पालन करता है। अंत में भगवान नरायन के परमधाम में जाता है। भगवान शीरी हरी विष्णु और माता लश्मी कीजाए हो।